फिर से नई अपडेट दे रहा हूँ आप लोगों को। कुछ अच्छे कॉइन्स भी दिखाऊंगा जो सेल के लिए आए हुए हैं और अच्छे प्राइस में आपको देने वाला हूँ, ठीक है। और कुछ अपडेट्स भी है, कुछ बातें भी करनी थी, बताना था आप लोगों को मार्केट में क्या चल रहा है उस हिसाब से। पहले तो ये है कि जो 2023 का एक रुपया है ए के एम वाला, और जो आज़ादी का अमृत वाला है 2023 का, जिसको लेके मार्केट में काफ़ी रूमर्स थे और मैंने भी पहले मेरी एक वीडियो में ऑलरेडी बोला हुआ है, आज से दो या तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी, चार दिन हो गए लगभग, यानी कि मैं समझता हूँ सत्ताईस तारीख को मैंने वीडियो अपलोड किया था, सत्ताईस जनवरी 2023 को। उसमें मैंने ए के एम से रिलेटेड ये बताया था आप लोगों को कि 2021 के जितने भी हैं उनका तो आपको प्रॉफिट होने ही वाला है, गारंटेड है, ठीक है। और उसमें मैंने ये भी कहा था कि हम जो बेच रहे हैं दो साल के बाद पोर्टफोलियो जो ख़ास करके हम देते हैं, अभी एक पोर्टफोलियो दिखा रहा हूँ मैं आप लोगों को, इसमें जो अशोक कुमार मलिक जी का है, आ, आज ये बन चुका है इकतीस एक दो हज़ार तेईस, आप देख सकते हैं इसके ऊपर डेट। तो ये इस टाइप का जो पोर्टफोलियो होता है, मैंने उसमें बात भी की थी, बताई थी कि ये पोर्टफोलियो हम जो देते हैं इसमें दो साल की मनी बैक गारंटी होती है, यानी कि दो साल के बाद अगर आप चाहें तो हमें एज़ it is बेच सकते हैं। साढ़े दस हज़ार में ये हम प्रोवाइड करते हैं। इसमें आपको ए के एम के ट्वेंटी ट्वेंटी वन का सेट भी मिलता है, यानी कि इसमें 2021 के जो चार कॉइन है, दो रुपये से लेके दस रुपये से लेके पाँच रुपया, बीस रुपया, ये सब आते हैं। और भी बहुत सारे कॉइन्स होते हैं इसके अंदर जो स्केयर्स और रेयर श्रेणी में है, ज़्यादातर स्केयर और कलेक्टेबल कॉइन होते हैं। तो इसके ऊपर भी मैंने कहा था कि इसमें हम गारंटी देते हैं कि भाई दो साल के बाद अगर आप चाहें तो हमें वापस कर सकते हैं। बहरहाल बात पोर्टफोलियो की फ़िलहाल नहीं है। ए के एम के 2023 के जो मार्केट में बात आई है, जो मैंने पहले भी कहा था वो टाइम पे, क्योंकि 26 तारीख को किसी ने अपलोड करके बताया था वीडियो कि भाई सात हज़ार में वो शायद पैकेट दे रहे थे, और उन्होंने लगभग ये कहा था कि ज़्यादातर मार्केट में बोला गया है कि इसकी मेंटेज लो है। तो उस टाइम पे मैंने बताया था कि आप लोगों को कि मुझे जो सुनने में आई है ख़बर, वो ख़बर ये थी कि भाई उसका मेंटेज ज़्यादा है, लेकिन फिर भी अगर किसी को चाहिए तो मैंने लोगों को एक ऑफ़र दिया था कि अगर चाहिए तो मैं पाँच साढ़े पाँच हज़ार में वो प्रोवाइड कर सकता हूँ पैकेट, या मैक्सिमम सात हज़ार में, क्योंकि वो टाइम पे मुझे पाँच हज़ार में ऑफ़र हो रहा था। और उसके बाद फिर उसके ही दिन, उसी दिन मेरे ख्याल से शाम में, दोपहर में या शाम में मुझे किसी रीसेलर का जो मेरे से जुड़े हुए भी हैं उनका मैसेज आया था, साढ़े तीन हज़ार में आपको चाहिए तो मैं दे देता हूँ। तो मैंने वो मैसेज मेरे लोगों को फॉरवर्ड किया था कि भाई साढ़े तीन में मुझे मिल रहा है, आप लोगों को चाहिए तो मैं साढ़े चार हज़ार में वो पैकेट दिला सकता हूँ, लेकिन रिकमेंडेड नहीं है, अगर चाहिए तो आप ले सकते, रिस्क रहेगा, रिस्क यानी कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। हो सकता है मार्केट में नई बात सुनने में आ जाए कि भाई इसकी मिंटेज लो ही है, तो वो टाइम पे आपका तो मतलब वो साढ़े चार हज़ार का आपका मैं समझता हूँ आने वाले एक दो साल में अगर लो मिंटेज होती तो ये हो जाता कि साढ़े चार हज़ार से आपको लगभग मैं समझता हूँ वो पैकेट पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार एक साल में ही कमा के दे सकता था। तो ये एक रिस्क था, लोगों ने रिस्क लिया, आ, कुछ लोगों ने पैकेट बुक करवा दिए, तो उस बेस पे फिर मैंने उनको साढ़े चार हज़ार की बुकिंग ले ली है। ऐसे चार लोगों को मैंने पैकेट दिया हुआ, लेकिन अपडेट ये है कि उसकी मिंटेज ज़्यादा निकल के आई है। मिंटेज लगभग एक करोड़ के ऊपर है, डेढ़ करोड़ के अराउंड समथिंग कुछ मिंटेज है उसकी। तो बहरहाल ये है कि अब जिन्होंने रिस्क लिया है लिया है, जिन्होंने नहीं लिया है नहीं लिया है। तो मैं ये रिकमेंड करूँगा जो नए लोग अगर बाय करना चाहते हैं तो वो लूज़ में अगर चाहें तो बाय कर ले, दस बीस पीस रख ले। मेरे पास भी एक आधा पैकेट रहेगा जिसमें से मैं लूज़ आपको चाहे तो दे सकता हूँ। उसकी प्राइसिंग मैं ज़्यादा नहीं रखूँगा, फोर्टी फाइव रुपीज़ में आपको एक कॉइन मिल जाएगा, यूएनसी कंडीशन का रहेगा। अभी मेरे पास आया नहीं, आने वाला है, जब आएगा तो मैं दे दूँगा, ठीक है। फोर्टी फाइव रुपीज़ में एक कॉइन रहेगा लूज़ कंडीशन में। हो सकता है आपको बीस रुपये में मिल जाए, दस रुपये में मिल जाए, वो मेरा प्राइस है, मैंने बोल दिया है लूज़ कंडीशन में फोर्टी फाइव रुपीज़। हो सकता है क्वांटिटी में कोई ले तो कुछ कम करा दूंगा उसमें। तो ये कुछ अपडेट थी। अब मेरे पास जो सेलिंग के लिए कुछ अच्छे कॉइन्स आए हुए, जिसका मैंने कुछ अपने ग्रुप में भेजा हुआ भी था, ग्रुप के मेंबर्स को जो लोग बाइंग करते हैं, तो उसमें से काफ़ी लोगों की बुकिंग आ चुकी है। कुछ लोगों को मैंने प्राइसिंग बताई है, कुछ लोगों को नहीं बताई है, तो इस वीडियो के ज़रिए उनको ये प्राइसिंग भी पता चल जाएगी। तो वो कौन से कॉइन है, सबसे पहला वो ये कॉइन है हैदराबाद मिंट का, आप देख सकते हैं पाँच रुपया जो रेयर श्रेणी का कॉइन है, ठीक है। ये मेरे पास ए यू एन सी कंडीशन आप बोल सकते हैं इसको, ऑलमोस्ट यू एन सी कंडीशन के ये कॉइन मेरे पास आए हुए हैं। इसी को लोग जो है ना, अगर मैं इसको खोल के दिखा दूं आपको, इस पे लस्टर भी है, यानी चमक भी है इसके ऊपर, ऐसा नहीं कि चमक नहीं है। इसी को लोग यू एन सी बोल के बेचते हैं मार्केट में, लेकिन मेरा काम जो है भाई जो सही है वही मैं बताता हूँ। ये यू एन सी कंडीशन का नहीं है, ये ऑलमोस्ट यू एन सी कंडीशन है, लेकिन फिर भी इसकी प्राइसिंग ईजीली मार्केट में दो हज़ार से ढाई हज़ार के बीच में चल रही है। तो फ़िलहाल मैं ये एक कॉइन आप लोगों को एटीन हंड्रेड में प्रोवाइड कर रहा हूँ, अठारह सौ रुपये में। जिनको भी बाय करना है बुकिंग करवा सकते हैं। मेरे पास फ़िलहाल दस कॉइन ये अवेलेबल हैं, दो तीन चार कॉइन की बुकिंग आ चुकी है, मेरे ख्याल से ज़्यादा ही बुकिंग है। तो जिनको भी लेना है वो बुकिंग के लिए बात कर लें मुझसे, ठीक है। तो मैं अगर अवेलेबल होगा तो करवा दूंगा। बहरहाल आते रहती है चीज़, अभी अठारह सौ में मिल रही है, हो सकता है नेक्स्ट टाइम आपको दो हज़ार में भी मिले, लेकिन यही रेंज में रहेगा, सत्रह अठारह सौ से दो हज़ार की रेंज में ये चीज़ मेरे पास आएगी तो ही मैं आप लोगों को बताऊंगा। और नॉर्मल कंडीशन जो होती है इसकी एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में, तो मैंने बारह सौ तेरह सौ में भी दिया हुआ है।
एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में, ठीक है। लेकिन वो एक्स्ट्रा फाइन से ए यू एन सी के बीच के कंडीशन है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक्स्ट्रा फाइन। उसमें भी आप देखेंगे तो जिनके पास वो कॉइन गए होंगे तो उनको पता होगा कि वो कॉइन किस कंडीशन के है, ठीक है। तो इसको तो मैंने पैक किया हुआ है, अगर चाहिए तो मैं एक कॉइन इसमें से खोल के दिखा सकता हूँ आपको, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि एक्चुअल में ये आ, अभी देखिए इसके ऊपर लिखा हुआ भी है ए यू एन सी अठारह सौ हैदराबाद, ठीक है। तो एटीन हंड्रेड में मैं इसको दे रहा हूँ, अभी आपको खोल के दिखा देता हूँ। लगभग इसी टाइप के सारे दस के दस कॉइन है। ये देखिए आप हैदराबाद मिंट स्टार बना हुआ देख सकते हैं, लस्टर देख सकते हैं, कॉइन में आपको नज़र आएगा, चमक नज़र आएगी। मैंने कोई भी फ्लैश ऑन किया हुआ नहीं है, ये ट्यूब लाइट की ही लाइट है, और लेकिन मैं बोल रहा हूँ इसके ऊपर लस्टर आपको नज़र आएगा, ठीक है, यानी चमक होगी। तो ये इस टाइप के कॉइन है, लोग इसको यूएनसी बोल के भी बेचते हैं मार्केट में, लेकिन ये यूएनसी नहीं है, ये कहीं ना कहीं मार्केट में चला हुआ कॉइन है, लेकिन इसके ऊपर अभी भी चमक आपको मिलेगी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये ए यू एन सी का कंडीशन का कॉइन है। अभी जो इसको मेरे से अठारह सौ में लेगा, दो से तीन साल के बाद जो मुझे बेचेगा उसको भी मैं मनी बैक गारंटी दे सकता हूँ। इवन ये, ये भी बोल सकता हूँ कि दो साल के बाद शायद यही चीज़ आपको मार्केट में अगर आप बेचोगे ना डायरेक्टली किसी बायर को, तो हो सकता है इसका आपको दो साल के बाद चार हज़ार भी मिल जाए इस कंडीशन में, ठीक है। तो ये वो चीज़ है एज अ इन्वेस्टमेंट पर्पज़ बहुत अच्छी कंडीशन में, बहुत सही रेट में मैं आप लोगों को ये दे रहा हूँ। तो जिसको भी चाहिए होगा बुक करवा लेना, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं है, दस बारह पीस अवेलेबल है मेरे पास, ठीक है। तो एक तो ये कॉइन है, दूसरा एक कॉइन मैंने दिखाया था, ये ज़्यादा पीस अवेलेबल अभी नहीं है, लेकिन आने वाले हैं मेरे पास, अगर जिसको भी लेना है वो ले सकते हैं। ये भी एक ऐसे ही कॉइन है जो हम लोग पोर्टफोलियो में देते हैं। इस कॉइन को मैं ये पोर्टफोलियो में देता हूँ, वेरी स्केयर कैटेगरी का ये कॉइन है। उन्नीस सौ नब्बे का हैदराबाद मिंट का ये कॉइन, उन्नीस सौ नब्बे का दो रुपये में हैदराबाद मिंट का ये कॉइन है। जो बड़े वाले दो रुपये आते हैं, मैंने शायद कल की वीडियो में दिखाया भी था, तो वो ये वाला है, आठ ग्राम के होते हैं ये, इनका डायमीटर अट्ठाईस एम एम का होता है, ठीक है, और इनकी थिकनेस दो एम एम की होती है, वेट आठ ग्राम होता है। तो ये कॉपर निकल में बने होते हैं। इसके ऊपर भी आपको लस्टर चमक देखने मिलेगी। इसको भी लोग यूएनसी बोल के हज़ार पंद्रह सौ में बेच सकते हैं। मैं ये कॉइन आप लोगों को सेवन हंड्रेड रुपीज़ कर रहा हूँ, सात सौ रुपया, ठीक है, सेवन हंड्रेड रुपीज़ इसकी प्राइस मैंने बताई है, और एटीन हंड्रेड रुपीज़ इसकी प्राइस मैंने बताई है, ठीक है। तो ये दो कॉइन है, आज मुझे बताने थे तो सोचा इस वीडियो में बता दूं, और जो अपडेट थी वो अपडेट मैंने बता दी है ए के एम से रिलेटेड। अच्छा, जिन लोगों का बुक वगैरह देना है उनको थोड़ा सा कहूँगा कि प्रिंटिंग का मेरा बुक आया नहीं है, मैं क्वांटिटी में नहीं बनाता हूँ, दस बीस जो मेरे बुक्स होते हैं वो प्रिंट करके आ जाते हैं।
ये वाली जो मेरी बुक है इसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो ये बुक अभी मेरे पास हिंदी वर्जन तो है, इंग्लिश वर्जन नहीं है, तो सबका एक साथ करना इसके लिए मैंने होल्ड किया है कि कुछ लोगों को इंग्लिश वर्जन देना था, तो वो इंग्लिश वर्जन हिंदी वर्जन दोनों आने वाला है मेरे पास, कल लगभग आ जाएगा। तो उसके बाद फिर मैं सबका एक साथ कल ही भेज दूंगा, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग पुरानी वीडियो देख रहे हैं जिसमें मैंने बताया हुआ है रिपब्लिक इंडिया वाली जो बुक है दिलीप राजगौर साहब की, ये वाली बुक, और एरर वाली भी बुक मैंने उसमें बताई हुई है सिद्धार्थ भाई की, ठीक है। तो वो अभी आउट ऑफ स्टॉक है, यानी कि जो दिलीप राजगौर साहब की बुक है अभी मिलेगी नहीं। तो वो वीडियो देख के आप लोग ये मत सोचिएगा कि वो जो पच्चीस सौ में मैंने बताया था, अभी किसी भाई साहब ने मुझे पे किया हुआ है, तो मैंने उनको क्लियर किया कि दिलीप राजगौर साहब की बुक आउट ऑफ स्टॉक हो चुकी है, मेरी बुक है और एरर वाली मेरे पास दो बुक रखी हुई है, वो बुक मंगवा के दे सकता हूँ मैं, लेकिन फ़िलहाल मैं कहूँगा फिल यही बुक आप लीजिए और बारह सौ में मेंबरशिप जो अवेलेबल है उसी को अप्लाई कीजिए, ठीक है। पच्चीस सौ वाला अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, बारह सौ वन टाइम। इसमें आपको हिंदी इंग्लिश मिक्स वर्जन चाहिए तो ये वाला ले लीजिए, या फुल इंग्लिश वर्जन चाहिए होगा तो वो वाला ले लीजिए, ठीक है। इसमें क्या है क्या नहीं है बहुत सारी डिटेल इसके ऊपर आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, काफ़ी वीडियो मैंने बताया हुआ है। तो ठीक है, जिनको ये कॉइन्स बुक करवाने हैं ये बुक करवा सकते हैं, और जिनके ऑर्डर अभी रखे हुए हैं आके पेंडिंग में हैं उनके ऑर्डर्स भी दो तीन दिन में मैं यहाँ से भेज दूँगा। दूसरा फिर से अपडेट कर दूँ, मेरा number nine six double nine zero six five zero six four हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होता है। मेरी फ़ोटो लगाकर या फिर मेरे नाम से कोई आपको व्हाट्सअप करे या कमेंट करे तो पहले वेरीफाई करना वो मैं ही हूँ या नहीं, और मेरे व्हाट्सअप नंबर पे ही आपको जो रिप्लाई मिलेगा वो एग्जैक्ट रिप्लाई होगा कोई भी चीज़ की बाइंग सेलिंग से रिलेटेड। आपको कॉइन चेक करवाने हैं तो मैंने दीपक जी का नंबर दिया हुआ है, उस नंबर पे भेजा करें। मेरे नंबर पे आप जब भेजेंगे तो बहुत बार मैं रिप्लाई नहीं दूंगा, पेंडिंग रह जाएगा, बिकॉज़ बहुत लोगों का रिप्लाई एक साथ मैं नहीं दे सकता हूँ, और भी सा-, बहुत सारे काम होते, ये वजह होती है, ठीक है। तो अभी इनका पोर्टफोलियो भी कल जाएगा, कल एक फरवरी रहेगी, तो और जिन लोगों का बुक है वो भी जाएगा, और जिन लोगों का शायद एसेसरीज़ का ऑर्डर है वो भी कल जाने वाला है। और एसेसरीज़ भी मैं मंगवाया हूँ, मैग्नीफाइंग ग्लास वगैरह से लेके वेट मशीन वगैरह सब कुछ अवेलेबल है फ़िलहाल। इस टाइप की वेट मशीन आती है, ठीक है, इसमें आप कॉइन का वेट चेक कर सकते हैं। तो ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, इस उम्मीद से कि कुछ आज की वीडियो से भी आपको जानने समझने मिला होगा। तो ये कॉइन्स को मिस ना करें, यही कहूँगा मैं। जो फाइव रुपीज़ का हैदराबाद मिंट का इस कंडीशन में बहुत कम आपको इस प्राइस में देखने मिलेगा, ठीक है। तो जिनको भी चाहिए बुकिंग करवा सकते हैं। आ, मैंने बोल दिया है प्राइस वगैरह। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। बाय।